नमस्कार कैसे हैं आप लोग उमिदे आप लोग बिल्कुल ठिक होंगे आज के इस वीडियो में एक संधार टोपी पे चर्चा करने वाले हैं वीडियो को अंटक देखते रहिएगा जैसे कि पिछले वीडियो में लोड केल्किलेशन और आपका घर का जितना लोड है वो 12 घं के पिछले वीडियो देख सकते हैं क्योंकि पिछले वीडियो को ही हम यहाँ रही है जिसमें बारा घंटे में बिजली की खपत जो हो रही थी वह लगबक 17 यूनिट की हो रही थी अगर आपके घर का 17 यूनिट बिजली की खपत है तो आप उस पे कितने वाट तक का सोलर पाइनल को कनेक्ट करेंगे जिसे की आपका बिजली बिल जीरो हो जायेगा आज हम उसी पे चर्चा करने वाले हैं तो वीडियो को भर में एक यूनिट बिजली की जनरेशन करती है इसे हिसाब से एक हजार वाट सोलर पाइनल पूरे दिन में एवरेज चार यूनिट पर डे बिजली की जनरेशन करेगी हमें निकालना है 17 यूनिट बिजली बिल के लिए कितना सोलर पाइनल लगाना परेगा देखते हैं 250 वाट इक्वल टू वन यूनिट पर डे इसलिए 250 वाट इन्टू 17 अगर हम लोग 250 वाट इन्टू 17 करेंगे तो आपका यह आ जाएगा 4,250 वाट अगर हम लोग सोलर पाइनल लगाते हैं तो जो हम लोग का 17 यूनिट बिजली का बिल आ रहा है वो आपका 0 हो जाएगा इसी तरह से आप निकाल सकते हैं अगर आपके घर में रोज का 3 यूनिट बिजली की खपत होती है तो आप इसी तरीके से कल्कुलेट कर सकते हैं कि आपको कितने सोलर पाइनल को लगाने की आश्यक्ता परेगी चलिए हम लोग इसको भी निकाल कर देख लेते ह तीन यूनिट बिजली बिल के लिए कितने कीलो वाट का सोलर पाइनल लगाना परेगा देख लेजिए 250 वाट एक यूनिट पर डे इसलिए 250 गुने 3 इसको लोग मल्टिप्लाई करते हैं तो यह हो जाएगा 750 वाट तीन यूनिट बिजली बिल को जीरो करने के लिए हमें 750 वाट का सोलर पाइनल लगाना परेगा इसी तरीके से आप अपने घर का कितने यूनिट बिजली की खपत हो रहे है और उस बिजली बिल को जीरो करना है तो हमें कितने वाट का सोलर पाइनल लगाना होगा अगर इस से रिलेटेड आपको कुछ भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्षन में पूछ सकते हैं उमीद है आप लोग का डाउट किलियर हो गया होगा अब हम अगले वीडियो में चार्चा करेंगे कि 150H बैटरी को चार्ज करने में कितने यूनिट बिजले की खपात होती है तो दोस्तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं वीडियो को अंत करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकान को प्रेस कर लिजिए जिसे कि आपको आने वाले अगली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए तब तक के लिए जय हिंद